नमस्कार। पंचायत चुनाव का इंतज़ार जो बहुत लंबा हो चुका था वो ख़त्म हो गया है और पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी हो गई है, पंचायत चुनाव की डेट जारी हो गई है और क्या है डेट, क्या अधिसूचना दी है और अब लेटर जारी हुआ है, आज ही लेटर जारी हुआ है शाम को, तो हम आपको पूरा बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक भी कीजिए। ये जो आप लेटर स्क्रीन पर देख पा रहे हैं ये हरियाणा सरकार के विकास और पंचायत विभाग द्वारा अधिसूचना जारी हुई है हरियाणा में पंचायत चुनाव को लेकर। ये लेटर नंबर है सिक्सटी थ्री एच है ए ग्यारह उन्नीस सौ चौरानवे और इसकी धारा दो सौ ग्यारह दो हज़ार बाईस। हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की धारा दो सौ ग्यारह के उपधारा दो के सहित पठित उपधारा एक द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए हरियाणा के राज्यपाल इसके द्वारा निर्देश देते हैं कि सभी ग्राम पंचायतों के पंचों, सरपंचों, जिला कुरुक्षेत्र के खंड लाडवा की ग्राम पंचायत समालखा को छोड़कर, जी हाँ, ये कुरुक्षेत्र के खंड लाडवा की ग्राम पंचायत समालखा को छोड़कर और सभी पंचायत समितियों तथा जिला परिषदों के सदस्यों का आम चुनाव राज्य चुनाव आयोग द्वारा यथा निर्दिष्ट 30 सितंबर 2022 तक हरियाणा राज्य में करवाए जाएंगे। ये अधिसूचना जारी हुई है कि 30 सितंबर से पहले पहले ये चुनाव खत्म हो जाएंगे और उसके बाद रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा और नए सरपंच बन जाएंगे। ये चंडीगढ़ की ब्रेकिंग न्यूज़ है, पंचायत विभाग की तरफ से जारी की गई है। 30 सितंबर तक प्रदेश में पंचायतों के चुनाव, पंचायत समितियों और जिला परिषदों के चुनाव करवाए जाएं। इसमें कुरुक्षेत्र की खंड लाडवा की ग्राम पंचायत समालखा को छोड़कर सभी जगहों पर चुनाव करवाए जाएंगे और हम आपको पूरा बताएंगे, डिटेल में बताएंगे आगे कि आगे की क्या खबर है। हरियाणा में सितंबर में होंगे पंचायत चुनाव। सरकार ने चुनाव आयोग को 30 सितंबर तक की डेडलाइन दे दी है। डेडलाइन मतलब इससे पहले पहले इलेक्शन जरूर करवाए जाएंगे और सरकार ने चुनाव आयोग को ये सख्त होकर कहा है। शुक्रवार को पंचायत चुनाव की मतदाता सूचियों का अंतिम प्रकाशन भी कर दिया गया है। चुनाव दो चरणों में संभावित हैं। हरियाणा में पंचायत चुनाव सितंबर में होंगे और प्रदेश सरकार ने पंच सरपंचों और पंचायत समिति तथा जिला परिषद सदस्यों के चुनाव करवाने के लिए राज्य चुनाव आयोग को डेडलाइन दे दी है और इस अवधि के भीतर चुनाव आयोग को चुनावी प्रक्रिया पूरी करनी ही होगी। विकास एवं पंचायत विभाग की तरफ से मुख्य सचिव डॉक्टर सुमित्रा सुमिता मिश्रा ने इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी है। कुरुक्षेत्र के खंड लाडवा के जो हमने आपको बता दिया कि उसके इलेक्शन बाद में करवा दिए जाएंगे। सरकार की हरी झंडी मिलते ही अब राज्य चुनाव आयोग की ओर से पंचायत चुनाव की अधिसूचना कभी भी जारी की जा सकती है। और इसके साथ साथ एक बहुत बड़ी खबर ये है कि हरियाणा में पंचायत चुनाव के साथ साथ टीचर ट्रांसफ़र भी बहुत दिनों से रुके हुए थे, एक साल से भी ज़्यादा टाइम हो गया था इलेक्शन की तरह, और वो भी अभी टीचर जो है ट्रांसफ़र अभी बिल्कुल पीक पे है। उनके ट्रांसफ़र के लिए भी सैटरडे और संडे की छुट्टी भी जो है वो ऑफ कर दी है, उस दिन भी ऑफिस लगेंगे। तो ये देखा जाएगा कि टीचर ट्रांसफ़र पहले किए जाएंगे या पंचायत चुनाव पहले करवाए जाएंगे, तो इनमें से दोनों में से एक चीज़ अटक सकती है या हो सकता है कि सरकार दोनों ही एक साथ करवा दें। सरकार को पंचायत चुनाव की मतदाता सूचियों का अंतिम प्रकाशन कभी भी कर भी दिया गया है। चुनाव दो चरणों में संभावित है। पंच सरपंच के चुनाव एक साथ तथा पंचायत समिति और जिला परिषद सदस्यों के चुनाव एक साथ करवाए जाएंगे। हालांकि राज्य चुनाव आयोग एक साथ ही पंचायतों के सभी इकहत्तर हजार सात सौ तिरसठ पदों पर चुनाव करवाने के लिए तैयारी में जुट गया है। हरियाणा में पंचायतों का कार्यकाल करीब डेढ़ साल पहले खत्म हो चुका है। पहले कोरोना संक्रमण और फिर पंचायती राज संस्थाओं के आरक्षण को हाईकोर्ट में चुनौती के चलते चुनाव नहीं हो सके। हाईकोर्ट ने विगत 5 मई को पंचायत चुनाव कराने के लिए हरी झंडी दे दी थी, लेकिन पहले 46 स्थानीय निकायों को चुनाव को प्राथमिकता दी गई। सरपंचों और जिला परिषद व ब्लॉक समिति सदस्यों के लिए चुनाव इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ईवीएम से करवाए जाएंगे, जिसके लिए राज्य चुनाव आयोग ने करीब अठहत्तर हजार ईवीएम राजस्थान, गुजरात सहित अन्य प्रदेशों से मंगवाई हुई हैं। पंचों का चुनाव मतपत्र द्वारा होगा। इन पदों के लिए चुनाव होंगे। सरपंच 6226 पद, पंच बासठ हजार चालीस पद, पंचायत समिति सदस्य तीन हजार छियासी, जिला परिषद सदस्य 411। इन सभी पदों पर इलेक्शन करवाए जाएंगे। और इसके साथ साथ एक बहुत बड़ी खबर ये भी आई थी कि पिछड़ा वर्ग को पहले 8% आरक्षण पीसी बीसी ए को आरक्षण दे दिया गया था सरकार के द्वारा, और फिर से हाई कोर्ट ने उसको वापस ले लिया। पिछड़ा वर्ग को अब कोई आरक्षण इलेक्शन में नहीं मिलेगा और 50% सीटें महिलाओं को भी अब की बार दी जा चुकी हैं, वो महिलाओं की सीटें एज it is रहेंगी। इसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा दिनों तक लंबी चली थी बातें, याचिकाएं लगी थी, पर फिर इस, इसके अंदर जो है वो 50% आरक्षण को नहीं हटाया गया। हाईकोर्ट के फैसले के अनुसार पंचायत चुनाव में भी निकायों की तरह पिछड़ा वर्ग को आरक्षण नहीं दिया जाएगा। 50% सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित होंगी। प्रदेश सरकार ने पंचायतों में पिछड़ा वर्ग के लिए 8% आरक्षण का प्रावधान किया था, लेकिन पंचायत चुनाव में भी इसे लागू नहीं किया जा सका। इसके अलावा जो पिछड़ा वर्ग आयोग है उसका गठन सरकार द्वारा कर दिया गया है, पर उस गठन होने के बावजूद भी सरकार अभी इलेक्शन के अंदर जो है बीसी ए को आरक्षण नहीं दे रही है, क्योंकि अभी इसके जनसंख्या के अंदर जो है वो सरकार का रोड़ा अटका हुआ है कि पिछड़ा वर्ग की एक ही जनसंख्या अभी इस हिसाब से नहीं हो रही कि आरक्षण दिया जाए। हालांकि पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन कर दिया गया है, लेकिन उसे सर्वे करने की रिपोर्ट सरकार को सौंपने में काफ़ी समय लगेगा। इसके बाद अगले, अगले चुनाव में ही पिछड़ा वर्ग को आरक्षण मिल सकता है। पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं को 50% आरक्षण केवल सरपंच के पदों के लिए ही मिलेगा। जी हाँ, पंचायती चुनाव में जो महिलाओं का आरक्षण है वो केवल और केवल सरपंच के पदों के लिए मिलेगा, बाकी के लिए नहीं मिलेगा। यो, ये थी ब्रेकिंग न्यूज़। और इसी के साथ साथ हम आप सभी को शुभकामनाएं देते हैं, आपको बेस्ट विशेष देते हैं कि आपकी तैयारी बहुत अच्छे से हो, जो भी इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, जो भी लड़ेंगे और अच्छे से जीत कर आए। और कमेंट में बताइए कि आप कहाँ से इलेक्शन लड़ रहे हैं और कौन से पद पर लड़ रहे हैं। तो हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।